हालो फ्रेंज कैसे आप लोग आशा करते आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई जारी रखे हुए हैं तो दोस्तों आज मैं आपको जो पढ़ाऊंगा परसेंटेज का पार्ट फोर होगा आरेडी हमने परसेंटेज का पार्ट वान पार्ट टू एंड पार अभर आप होगा जो कि देखा जातों कमपडिसंट लेवल से बहुत अच्छा को सब्सक्राइए ऐसे को सबस्क्राइब बनते हैं दोस्तों ऐसे को सब्सक्राइब करता है और तीन परसेंट एक स्ट्रेस्ट में दान देता है वो दोनों मदों पर तेई सदस रूपे वीयर क कीज़न का कुल बेतन क्या थि दोस्तों इस को क्वेशन करने का यह आपको कंसर में बताना चाहता हूं बहुत इजी डख सब दाना दोस्तों आप प्लीज बहुत ध्यान सी दिखे गए दोस्तों कर आपकर संपने वेतन पते स्थर फें करता है जार से बाध कि पहले हैं करिया है कि स्व्यल दूक लिख लिए लिखे है %した कि और तीन परसंट पर प्लस थ्री परसंट बरापर हमने कलकुल कर ला थाटिल परसंट था ले तो हमने माला विभी अनका क्या है यक्स है UX का थे 30% बराबर किसके होगा आपका 310 के बराबर इसलिए यह यह जो हमने इसको कलकेट करके देखा यह इसको कलकूल दिए यह साथ बार में चलानी सतर नहारा एक्सका 70 इंटु हंड्रेट कलकुलेट किया तो 7000 इसका राइट अंसर हों जोकि अप्सा नम्मर टी में आ जोस्तों निम्मर है है को करने के जरुर प्यास करेखा तो कॉर्चन अगर नहीं चुड़ करते हैं टोस्तों मैं आप बताहूंगा तो विद्बानें भाग लिया उनमें सा इक को 60% मत मिल औरुए 16 मतों से जीत गया तर लुवा डाले गये कूल मतों कितनी थी दोस्तों कोई बीजो होता है percentage क्या होता एक hundred में होता है मालीज जा क्या उसका hundred percent रहा होगा रहा होगा का 100% अब इसको मैं इस इजली डंग से आपको बताऊं कर रहा कि दो जायर से बाने फ़स्ट को कितना मिला दोस्तो 60% तो सेकेंट जायर से बात मिला होगा आपका 40% इसमें नो डाउट तो हमने जब 60% और 40% को जब इसका डिफेंट निकाला तो डिफेंट आपका है 20% यह किसके बराबर है यह जो कि 16 मतों के बराबर है तो हमने माले कूल मतों से क्या क्या थी यक्स्त की यक्स का 20% इकोल आपके हो जायागा इसलिए एक्स का 20 अपान हंड़े जब परसेंट्रों को हमने चेंज करेंगे तो बटे 100 करेंगे आप अच्छी तरह इस बात को जानते हैं तो इसको हमने काटा जीरू-जीरू से इसको काट यह आगे आपका 80 एक से बराबर हंड्रेट इंटू 80 आपका कॉल्कुलिर किया त इसलिए कि आपसे नमर में हैं है असला इसकी तो है दोस्तों मैं आपको इस को समझा देता हूं दोस्तों तो कह रहा है कि यह दुस्तों तो कॉस्चन बड़ा था दोस्तों इसलिए आप समझ सकते हैं दोस्तों मैं आपको फिन समझाता हूं दिए दोस्तों बोला कि एक चुना में दूदमार में भाग लिया उन्हें से एक को 30 मत मिले और वह 16 मतों से जित गया तो नुसार डाले गया कुल मतों के संख्या थी जाहिए से बाद दोस्तों 100 हमने हमने एक को 60 परशन मिला एक को 60 मिल आप एक से एक से चैंगे तो ने पना हंडेट एक को सिस्टीन सो जो हमने इसको कट पिट किया तो आकि आपका इटी तो 100 इंटी करेंगे एफ थाओ जिन आगा जो के आप से नमापका यहां पर बीमे है आसा करता हूं दोस्तों आपको जरू समझा हमाए तो जब दूस्तों और दोस्तों आपको इसक्री में को सुट करने कोशिश करता हूं दोस्तों यह रहा दोस्तों यह हो कैसे तो दोस्तों चलते हैं सुलकत बोला कि एक नगर की जनसा क्या स्टोंसट हजार हो और उनमें 10 परसें के वार्षिक ब्रीधी होती है तो हो तो तो तीन वर्सों बाद उस नगर जनसें का कितनी हो जाएगी आने दोस्तों मैं बोला कि टोटल आपका कितना है टोटल जो है आपको चोंसट हजार है आपका रेट क्या है रेट आपका टेन परसेंट है तो मैंने बोला था जुरुस्तों तो टेन का प्रसेंट पहले कि आओ तो टेन बट्टे हंड सकते इसको कटेंगे तो वन भाई है कि आपका आजाएगा यह थो बर्ड ही हमने बताया था इसको लड़ती चीछ एलोन आपका टेन को जाएगा तो दिखेए अब है यग य फिन फाल या लोगा फस्ट येरि में क्या पिन एलेवन और इसकेन्ड नियर ㅅटको 14 सुनियरो सब्सक्राइब करेतों वां थाया इसको जो दोस्तों करें ग्यार है क्या होता है स्ट फरेंश और क्यों 131 होता है अगर आपको तो याद नहीं तो याद के लिजिए वर दूस्तों करा रहा है जो संख्या रहे रहे तो 64000 आमने देखा थे 64000 कितना गुणा कर दोश्तों 64 गुणा यह भी फ्रिंस को कितना गुणा होगा 644 गुना होगा ति आपका राइट एंसर हो जाएगा 851884 अगर दोस्तों आपको इसको अगर नहीं आपको आता है तो इसका आपको मल्टिप्लाई करा सकते हैं आप जब इसको मल्टिप्लाई करेंगे जोंगे तो फोर क्याटें बारे मातले इसकिंवारे पांच छीकुण श्रीक अठार एक तरे करे और आपका 8191 एक शायक साथ आप-को फोर एट वान एक खासी लगा था दोस्तो एवर जातितर का प पंद्र यह जातितर आपका नंबर बी में आसा कॉलता हूँ डूस्तो आपको जुरू समझ मैं आगा गागद जोस्तो चलते हैं दोस्तों नेस कोसिचन पर कर weekend डोस्तो में सेथा करें लेता हूं को इसके समत को शुल करता हूं तो दोस्तों यह रहाल आपका लाश कोश्चन दोस्तों एक नगर की जन संख्या 15,000 है यह उनमें पूर्शू की संख्या में 8 परसेंट और इस्तिर्यों की संख्या में 10 परसेंट ब्रिद्धी हो जाए तो जन संख्या पढ़कर 16,300 हो जाएगी तरनुसार जन संख्या तन दुसार उस नगर में इस ती डियोक संख्या कितनी होगी दोस्तों इस कोश्चन करने का आपको बहुत सरल मेतर बताओंगा जैसा कि आप लोग साथ नहीं देख्योंगी अगर देख्योंगे अच्छी बात है अगर नहीं देख्योंगी दोस्तों यह मेतर सबसी यह क्या करा बढ़ के 6300 जाता है 16 बढ़ता कितना 16000 अगर तीन सो में अगर हम 15000 घटा आए तो कितना 13000 आएगा देख लिए गड़ोस्तों ते Kollege के वह देखा थो में जो है में में आपका एट परसेंट है और में जो आ आपका 10 पर region है दोसितों ऐसा करते हैं कि मेन और हमेन का धोकि आगल करते हैं ये अे हिसको सकता हूं 8% 8% और पर जो इस्ट्रा है 2% इस्ट्रा किसका है ओम एन का है किसका दोस्तों ओम एन का जैसा का पूँ जहां रहें तो हमको पहले 8% निकालेंगे कि दोस्तों यह है क्या 8% 8% जबने देखा 15000 का कि एट परसेंट जबने निकाला है कि अनि गुड़ा करेंगे तो क्या हो जागा 158 120 अनि बारसो या रहा है बारस इस्ट्रा है तो बारस यहां आपने इसको घटा लेते हैं दोस्तों मालूम ज़िए ओमें कितना ट्रेट के कि अधे दोस्तु इसको करने काहीं तरीका है कि इसको हंड्रे में चेंज कर लिजिए लेकिन दोस्तों आपको इतना अगर नहीं आता है अकर मैं इसको अगर 50 से गुड़ा अधर नहीं कला हूँ जब कल्कुरेट किया तो हमने आगे 5000 कितने आगे दोस्त 5000 जो कि आपसर नमर आपका डी में यहां पर दिखाया गया हूं अशा करता हूं दोस्तों आपको जरूर समझ में आगा दोस्तों अगर अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज कुछ कमंड करके हमको जुरूर आपको समझाओं तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं दोस्तों आपको जरूर समय में आगा अगर अच्छा लगाओ दोस्तों प्रीस लाइक करते जिएगा और मेरे चैनल दोस्तम सीमय को सब्सक्राइब कर जिएगा और अपने इस्टेडी गुरूप या आपने डिव सब्सक्राइब कर लिया अब जो भी आपको बताएंगे दोस्तों आज करता हूं दोस्तों आज को बहुत इच्छा लगा होगा तो पढ़ाय करते रहें और इसी तरह हमें लाइक किजिए अगर अच्छा नहीं लगा दोस्तों तब लाइक मिजिए और कमेंट जरूर सबच्छा की जरूर कि टरूप कि ये बाइब ये जिए बायाँ